पुलिस की लाख कोशिशों के बाद भी बिहार में शराब का अवैध कारोबार थमने का नाम नहीं ले रहा है तसकर किसी न किसी तरह अपना रास्ता निकाल ही लेते हैं ताजा मामला प्राणपूर के रोशना ओपी शेत्र का है यहां रोशना ओपी पुलिस ने 112 लीटर विदेशी शराब के साथ एक तसकर को गिराफतार किया है आपको बता दे कि पुलिस ने घुप सूचना के आधार पर बिहार बंगार सीमा शेत्र के बाबुपूर लाभापुल के पास बुद्वार सुभर ही एक कारवाई की वहीं ओपी प्रभारी प्रेम कुमार भारती ने बताया कि बाइक सवार एक युवक बंगाल की तरफ से छोला में शराब लिये बिहार की ओरा रहा था जेक पोश्ट के पास पुलिस की गारी देख वो अपनी बाइक छोड़ कर भागने लगा मगर वहां मौझूद पुलिस बल ने युवक को खदेर कर पकर लिया आवशक कारवाई के बाद युवक को जेल भीज में की दर्ज की गई है उन्होंने बताया कि तसकर को बंगाल से बिहार बॉर्डर पार कराने वाले लाइन मैन और तसकर के सक्री गिरोह का पता किया जा रहा है ओपी प्रभारी ने बताया कि दोनों राजिक के सीमा शेतर में शराब तसकर के खिलाफ लगातार चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है किसी भी हाल में तसकर बख से नहीं जाएंगे धरनजे यादव टाइम्स न्यूज प्राणपूर